नमस्कार मित्रों, मैं हूं डॉक्टर उमा श्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूं। मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखें। इसके अलावा आप मुझसे ज्योतिषीय परामर्श लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई है, उसके थ्रू संपर्क कर सकते हैं। अभी 50% डिस्काउंट चल रहा है, इसका लाभ उठाइए। इसके अलावा ऐसे लोग जो पूरे साल में ये जानना चाहते हैं 2019 में कि कौन सा दिन उनके लिए शुभ है और कौन सा दिन उनके लिए अशुभ है, क्योंकि ग्रह की शुभता और अशुभता काफ़ी कुछ इफ़ेक्ट करती है आपकी डेली लाइफ पर। तो अपनी डेली लाइफ को बेहतर बनाने के लिए चंद्र गोचर और अन्य ग्रहों का जो गोचर होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा वार, तिथि, नक्षत्र, करण और योग, इन पांच चीज़ों से मिलकर पंचांग बना है। और पंचांग में बहुत सारी परिस्थितियां ऐसी पंचांग को देखकर हम अनुमान लगा लेते हैं कि पर्टिकुलर कौन सा दिन आपके लिए अच्छा है किसी खास काम को करने के लिए और कौन सा दिन अशुभ है। इन बातों का विचार करना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है और इसके पीछे यही भावना छिपी रहती है कि जिस काम को भी आप हाथ में लेवें उसमें आपको सफलता प्राप्त हो, लेकिन कई बार विफलता प्राप्त होती है। So many factors works there, बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं लेकिन वो आपको पता नहीं होते हैं। तो इन सब बातों को जांच करवाने के लिए आप हमसे परामर्श ले सकते हैं। इसका भी हमने बहुत ही न्यूनतम शुल्क रखा है और इसके लिए आप क्या प्रक्रिया है, कितना शुल्क है, ये जानने के लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी को चेक करना पड़ेगा। और ये छोटी सी राशि आपके पूरे साल को बेहतर बना सकती है। कई बार आप किसी खास काम के लिए जाते हैं, गाड़ी अपनी हो या कैब करके जाते हैं, उसमें आपके काफ़ी हज़ार पाँच सौ रुपये तो ऐसे ही खर्च हो जाते हैं और फिर कार्य में सफलता भी नहीं मिलती है। तो अगर आपको पता चल जाए कि कौन सा दिन आपके लिए शुभ है, कौन सा दिन आपके लिए अशुभ है, किस दिन क्या बात करें क्या बात ना करें, किसी खास प्रयोजन के लिए, नॉर्मल छोटी-छोटी बातों के लिए तो इस ओर जाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जीवन में हमें बड़े-बड़े काम भी करने पड़ते हैं, उसके लिए मुहूर्त विशेष होता है, कुछ दिन खास होते हैं, तो इसके लिए आप ज़रूर संपर्क कीजिए और अपने जीवन को सफल बनाइए। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगी कि हर समय कोई ना कोई घड़ी होती है, जैसे कि चौघड़िया जिसको सामान्य भाषा में आप बोलें तो कुछ खास घड़ी होती है, कुछ खास मुहूर्त होता है जिस समय कुछ खास कार्य वर्जित होते हैं। इसके अलावा मूल नक्षत्र होते हैं, जैसे कि कई लोग ऐसी महिलाएं हैं जो डिलीवरी जिन डिलीवरी जिनकी होने वाली है, संभव जो एक संभावना है जिस समय पर, और उस समय मूल पड़ने की आशंका है, तो आप सिजेरियन डिलीवरी कराकर वो समय बदल सकते हैं डिलीवरी का और आपके बच्चों का जीवन भी सुखमय बना सकते हैं। बच्चों को कई तरह की बाधाओं से बचा सकते हैं आप, अगर यदि ग्रह गोचर की स्थिति आपके डिलीवरी के टाइम पे गलत बन रही है तो। एक तो ये चीज़ है। दूसरा, जिनका विवाह संबंध तय नहीं होता तो उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होते हैं कि आप सही समय पर सही बातचीत नहीं करते। इसके अलावा कुछ खास रंगों का चयन जो आपको करना था विवाह तय करने से संबंधित, वो भी आप नहीं करते हैं। आप नेगेटिव कलर्स काम में लेते हैं जो कि आपके जीवन में परेशानियां उत्पन्न करते हैं। तो बहुत सारे कारण हैं। अभी पिछले दिनों मैंने एक कुंडली देखी थी, उस कुंडली में ज़बरदस्त योग थे जो कि बहुत अशुभ योग कहे जा सकते हैं। लेकिन जब हमने उनको समझाया घर वालों को, तो ग्रामीण परिवेश में थे वो लोग और ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते थे, तो वो लोग इतना बिलीव नहीं करते थे और उनकी थोड़ी सोच भी अलग लगी मुझे, क्योंकि जो बात वो कर रहे थे वो आज के ज़माने में तो मुझे बिल्कुल औचित्यपूर्ण नहीं लगी, बल्कि मुझे वो एक क्राइम ही लगा। वो विवाह संबंध तय करते समय डाउरी की बात कर रहे थे और डाउरी मतलब उसको फिर वो एक गर्व अपना बहुत प्राउडली बोल रहे थे कि हम इतने इतनी बात कर रहे हैं पैसों की और इतनी, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी गलत लगी और मैं अपने चैनल के माध्यम से बहुत बहिष्कार करती हूँ डाउरी का और बहुत विरोध करती हूँ कि जब भी आप किसी का विवाह संबंध तय करें तो पैसों पर बात ना करें, क्योंकि जीवन अनमोल होता है, पैसे क्षणिक होते हैं, आज हैं कल नहीं है। लेकिन यदि जीवन साथी अच्छा हो, एक दूसरे को समझने वाला हो, तो संबंध टिकाऊ और स्थायित्व लिए हुए होते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो ज्योतिष से जुड़ी हुई होती हैं। मानना ना मानना आपके हाथ में है, सुख दुख देना विधाता के हाथ में है। ज्योतिष एक माध्यम होता है जो आपके जीवन को परिष्कृत करके उन्नत बना सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ राशि तो आपको खर्च करनी पड़ेगी, क्योंकि इतने संख्या में लोग होते हैं और ज्योतिषी का टाइम भी बहुत वैल्यूएबल होता है। संभव नहीं होता कि फ्री ऑफ कॉस्ट वो एक एक को एक एक के लिए एक एक दो दो घंटे निकाल कर काम करे। और फिर प्रोफेशनल जिस व्यक्ति का ज्योतिषीय कर्म ही है तो आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से ही परामर्श लेना चाहिए। तो मेरी सलाह तो यही है आपको कि 2019 में आपकी बहुत सी बाधाएं आप आने से पहले ही रोक सकते हैं, अपनी कुंडली के बारे में जानकर, अपने जीवन के शुभ अशुभ समय को जानकर। तो बिना देरी किए जुड़े हमसे, और इस वक्त क्योंकि डिस्काउंट भी दिया जा रहा है तो इसका आपको फ़ायदा मिलेगा। और ये डिस्काउंट बहुत लंबे समय तक नहीं है, जनवरी जनवरी तक है। तो जनवरी जनवरी से पहले ही आप ये सारा परामर्श ले लीजिए, जनवरी के बाद में डिस्काउंट देना संभव नहीं होगा। मित्रों, आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।